तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि किंग नैन Xuanling Sect का एक डिसाइपल बनते हुए Fang family को लिंगशी सिटी से बाहर निकाल देता है, जहां Fang family के लिंगशी सिटी छोड़ के जाने के बाद उनकी हालत काफी ज्यादा खराब हो गई थी। और जब वो लोग अपनी जीत की खुशी मना ही रहे थे कि तभी एक फीमेल वॉइस हमारे किंग नैन से पूछती है कि आखिर उसकी मार्शल सोल स्पिरिट इतनी ज्यादा स्ट्रांग हुई तो हुई कैसी। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि ये वॉइस और किसी की नहीं बल्कि सीनियर सिस्टर शियाओ की थी, जो कि बाई हैंग के साथ किंग नैन के sect में आते हुए उनसे पूछ रही थी कि आखिर तुम्हारी पहले वाली मार्शल सोल स्पिरिट को क्या हुआ और ये दूसरी वाली मार्शल सोल स्पिरिट कहाँ से आई। उन दोनों को वहाँ देखने के बाद किंग नैन के फादर उससे पूछते हैं कि क्या तुमने अभी तक इन्हें एक्सप्लेन नहीं किया। तो अब ये सारी बातें सुनकर किंग नैन डिसाइड करता है कि वो दोनों सीनियर्स को शुरू से बताएगा कि उसके साथ क्या हुआ था, जहाँ वो बताता है कि दो साल पहले वो एक क्लिफ पर गया था जहाँ वो थंडर अटैक के बीच में बुरी तरीके से फंस गया था। तो अपने माइंड में उसे एक डोर नजर आया और उसे ओपन करने के बाद उसे ये गॉड ऑफ वॉर की मार्शल सोल स्पिरिट मिली। ये एक तरीके की सीक्रेट टेक्निक थी जो उसने अचानक से अवेक कर ली। और ये सुनने के बाद उसके फादर कहते हैं कि तुमने सेल्फ कल्टीवेशन करके खुद को इम्प्रूव किया है, इसका प्रोसेस तो सच में काफी ज्यादा टफ रहा होगा। तो अपनी बात सुनने के बाद किंग नैन कहता है कि हाँ ऐसा ही था, पर वो सभी से माफी मांगते हुए कहता है कि उसने उन्हें पहले नहीं बताया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि इस चीज की खबर मेरे दुश्मनों तक पहुंच जाए, इसलिए मुझे अपनी दूसरी मार्शल सोल स्पिरिट को छुपा कर रखना पड़ा। यहाँ सिर्फ एक शाओ किंग थी जो कि उस थंडर वाली बात सुनने के बाद किंग नैन के लिए काफी फिक्रमंद हो रही थी। यहाँ किंग नैन दोनों सीनियर से पूछ रहा था कि क्या आप लोग मुझे इसके लिए माफ करने को तैयार है। तो बाई हंग जो कि अब किंग नैन की पावर को देख चुका है कि वो कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो काफी खुशी से कहता है कि नहीं नहीं, तुम्हें इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब तुम इतने ज्यादा टैलेंटेड हो तो हम तुम्हें कैसे किसी चीज के लिए ब्लेम कर सकते हैं। आफ्टर ऑल तुम अपनी पावर को सबसे छुपाना ही तो चाहते थे, इसमें गलत क्या है। वैसे भी कॉम्पिटिशन जीतने के लिए तो हर कोई कुछ ना कुछ करता ही रहता है ना। उसकी बातें सुनने के बाद सभी एल्डर्स भी मुंह बना रहे थे और यहाँ सीनियर सिस्टर भी हंसने लगती है कि कैसे थाली का बैंगन बना बैठा है। सीनियर सिस्टर शाओ हमारे किंग नैन से कहती है कि तुम्हारे पास दो दिन है, अपने घर के सारे मसले निपटा लो, उसके बाद हम Xuanling Sect के लिए निकलेंगे, हमारे पास वक्त कम है। ये बात सुनने के बाद किंग टियान कहता है कि किंग नैन अगर तुम कल रवाना होने वाले हो तो अपने दोनों सीनियर्स को आज डिनर पर इनवाइट कर लो, जिससे कि हम उनकी थोड़ी सी खातिरदारी कर ले। ये सुनकर सीनियर भाई तो काफी खुशी खुशी मान गया था और वो किंग नैन का हाथ पकड़ते हुए उसे वहां से ले जाते हुए कह रहा था कि चलो अब हमें अपनी जगह दिखाओ, मैं और तुम्हारे सीनियर सिस्टर देखना चाहते हैं कि तुम जैसे जीनियस ने यहाँ पर कैसे कल्टीवेशन की है। अब उसे इस तरीके से किंग नैन के साथ आगे जाता देखकर यहाँ पे सीनियर सिस्टर उसे आंखों से इशारा करती है और इस तरीके का पावरफुल सेंस होने के बाद वो फटाफट अपनी बात बदलते हुए कह रहा था कि अरे मैं तो भूल गया, मुझे sect लीडर से एक जरूरी बात करनी थी। ये बोलने के बाद वो वापस जाकर डिनर के बारे में बात करने लगता है क्योंकि सीनियर सिस्टर शियाओ को किंग नैन से दो चार सवाल पूछने थे, वो भी अकेले में। तो किंग नैन जब सीनियर को अपने यहाँ का सारा का सारा नजारा दिखा रहा था तो वो एक जगह ठहरते हुए उससे पूछ रही थी कि अब जब तुम अपने मार्शल सोल स्पिरिट के लेवल को हाइड कर सकते हो तो क्या दो परसेंट भी चांस है कि तुमने इसकी और लेवल्स को हाइड कर रखा होगा। अब ये बात तो सच थी, पर किंग नैन बात बदलते हुए कहता है कि अगर मेरी मार्शल सोल स्पिरिट स्ट्रांग होगी तो मुझे और ज्यादा रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी ना, और मैं Xuanling Sect से ये बात क्यों छुपाऊंगा, जबकि ऐसा करने में मेरा ही नुकसान होने वाला है। तो ये सुनने के बाद वो सीनियर उससे कन्विंस हो जाती है। बेचारा किंग नैन सोच रहा था कि बाल बाल बचे, ये वुमेन तो सच में बहुत ज़्यादा चालाक है। वो दोनों काफ़ी देर तक वहाँ चल रही हवाओं का मज़ा ले रहे थे, जहाँ पर सीनियर सिस्टर शाओ देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। अब उनके वहाँ से जाने का वक्त हो रहा था तो वो कहती है कि मुझे तुम्हें किसी और चीज़ के बारे में बताना है, उसके बाद हम यहाँ से चलेंगे। वो कहती है कि बेशक तुम्हारे पास एट लेवल की सोल स्पिरिट है, पर ये अभी भी सिर्फ़ येलो लेवल पर है। अगर पूरे कॉन्टिनेंट को देखा जाए तो यहाँ पर श्वान लेवल के भी बीड्स मौजूद है, जो कि ब्लू कलर के हैं, परफेक्चर लेवल के भी हैं, जो कि ऑरेंज कलर के हैं। यहाँ तक कि यहाँ पर लेजेंडरी हेवन लेवल के कलर भी मौजूद है, जिसके बारे में सोच सोच के किंग नैन की हालत खराब हो रही थी। और यहाँ सीनियर सिस्टर शाओ कहती है कि इसलिए कभी भी अपने पावर पर घमंड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारे पास सीखने के लिए अभी भी बहुत कुछ है। वो तो उन्हें ग्रेट करते हुए कह रहा था कि आपको इस बारे में फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं हमेशा इस बात को याद रखूँगा। देखकर ऐसा लग रहा था कि सीनियर सिस्टर शाओ अभी भी किंग नैन से कुछ और बात करना चाहती है, पर कर नहीं रही है। उसे हेजिटेट करता देखकर किंग नैन पूछ रहा था कि क्या आपको और भी कुछ कहना है तो आप बेझिझक कह सकती हैं। पर सिस्टर शाओ पानी का एग्ज़ाम्पल देते हुए कहती है कि हर किसी की लाइफ में प्रॉब्लम होती है, पर वो बहते हुए पानी की तरह अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहते हैं। सीनियर की बातों पर किंग नैन कहता है कि आपने हमेशा मुझे काफ़ी काइंडनेस दिखाई है, तो अगर आपको मुझसे किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए तो आप मुझे बेझिझक बता सकती हैं। किंग नैन की बातों पर सीनियर सिस्टर कुछ कहती नहीं, बल्कि सोचने लगती है कि अगर तुम्हारी पावर थोड़ी सी ज़्यादा होती तो तुम सच में मेरी हेल्प कर सकते थे। अब पता नहीं कि ये बात किंग नैन ने सुनी या नहीं, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा था। अब इसके बाद नेक्स्ट अर्ली मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर दोनों सीनियर्स के साथ किंग नैन अपने जाने की तैयारी कर रहा था और उसकी फैमिली उसे सी ऑफ़ करने आती है, जहाँ उसके फादर कहते हैं कि Xuanling Sect में अभी तो तुम गए हो और रास्ता बहुत ज़्यादा लंबा है, इसलिए अपना ख्याल रखना। श्याओ किंग भी अपने यंग मास्टर को जाता देखकर काफ़ी इमोशनल होकर उसे उसका बैग पकड़ा रही थी। तो किंग नैन काफ़ी प्यार से श्याओ किंग को समझाते हुए कहता है कि मैं यहाँ का यंग मास्टर हूँ ना, और मैं ये सब लिंगशी सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए कर रहा हूँ, पर जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं तुम सभी को देखने के लिए आता रहूँगा। इस बात से वो थोड़ी सी सेटिस्फाइड होती है। श्याओ किंग की नज़र यहाँ पर सीनियर सिस्टर श्याओ पे पड़ती है। ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वो समझ गई है कि उसके यंग मास्टर उससे दूर जा रहे हैं, तो क्या ही वो उन्हें खो ना दे। इससे पहले कि किंग नैन वहाँ से रवाना हो पाता, लिंगशी सिटी के काफ़ी सारे एल्डर्स वहाँ पर आकर उसे सी ऑफ़ कर रहे थे। अब इतनी सारी भीड़ को देखने के बाद किंग नैन अपने फादर से कहता है कि क्या आपने किया? वो सभी तो हँसते हुए कहते हैं कि नहीं, ये तुम्हारी पॉपुलैरिटी की वजह से हुआ है। अब तुमने लिंगशी सिटी के लोगों के लिए इतना कुछ किया तो वो अपने यंग मास्टर को सी ऑफ़ करने आया। अपने लिए उन सभी को इतना सपोर्ट करता देखकर किंग नैन उन सभी को बाय करते हुए वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हमें किंग नैन को काफ़ी दौड़ते दौड़ते एक पेड़ के नीचे जाते हुए दिखाया जाता है, जहाँ उसके दोनों सीनियर्स आराम कर रहे थे और वो काफ़ी हाफते हुए कहता है कि सीनियर सिस्टर आप लोग कितने ज़्यादा फास्ट हैं, मैं तो काफ़ी पीछे रह गया आप लोगों से। तो सीनियर सिस्टर किंग नैन को बताती है कि लिंगशी सिटी और Xuanling Sect के बीच में थाउज़ेंड माइल्स का रास्ता है। तो अगर हम तुम्हारे हिसाब से छोटे छोटे कदमों से चलेंगे ना तो हमें नौ दिन और नौ रातें लगेंगी। नौ दिन और नौ रातों तक लगातार चलने वाली बात पर तो किंग नैन की हालत खराब हो जाती है। सिस्टर शाओ अपने पास से एक स्क्रॉल निकाल कर कह रही थी कि तुमने अभी तक बॉडी लॉ को प्रैक्टिस नहीं किया है ना? ये Xuanling Sect की एक ऐसी टेक्निक है जिसे प्रैक्टिस करने के बाद तुम अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। तुम्हारी बॉडी कम थकेगी और तुम्हारे स्टेप्स काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेंगे। तो इसे प्रैक्टिस करो, इससे तुम्हारी स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। तो वो लेने के बाद उसे प्रैक्टिस करना शुरू कर देता है। ये इंटरमीडिएट मार्शल आर्ट देखने के बाद वो कह रहा था कि ये तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो सीनियर बाई कहते हैं कि सीनियर सिस्टर ने अब तुम्हें इसे दे दिया ना तो तुम इसे प्रैक्टिस कर सकते हो। वो तो काफ़ी जल्दी कॉन्सेंट्रेट करके उन सारे आर्ट को प्रैक्टिस कर रहा था। उसे इस तरीके से ध्यान लगाता देखकर सीनियर सिस्टर कहती है कि इसने तो काफ़ी जल्दी ध्यान लगा दिया, एक ही सांस में, जबकि मुझे तो थोड़ा टाइम लगा था। शायद ये अपने माइंड को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि ये बचपन से ही मार्शल आर्ट जो यूज़ कर रहा है। अब सिस्टर शाओ को इस तरीके से किंगनैन को देखता देखकर सीनियर बाई कहते हैं कि सिस्टर, वैसे मैं मानता हूँ कि हमारे जूनियर ब्रदर किंगनैन की क्वालिफिकेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, पर सफ़र के बीच में इंटरमीडिएट मार्शल आर्ट को प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। इस बारे में सोचना बेवकूफ़ी है और मुझे नहीं लगता कि रोड पर अभी ये इसे सीख सकता है। तो ये सुनने के बाद सीनियर सिस्टर कहती है कि क्यों ना हम इस पे शर्त लगाए। वो तो चौंक गया था, पर सीनियर सिस्टर कहती है कि क्यों ना हम शर्त लगाए कि ये Xuanling Sect आने से पहले इस इंटरमीडिएट मार्शल आर्ट को अच्छे से सीख जाएगा। सीनियर बाई इस डील के लिए काफ़ी अनइंटरेस्टेड नज़र आ रहे थे। वो कहते हैं कि इस बारे में बात करना थोड़ा सा बोरिंग है, जबकि हमें पहले से ही पता है कि रिज़ल्ट क्या निकलने वाला है। तो सिस्टर शाओ कहती है कि क्यों ना मैं इस डील के बदले तुम्हें हंड्रेड शियान पिल्स दूँ। अब वो पिल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी तो इस बेट में वो जीतेगा सोचकर वो मान जाता है और कहता है कि मैं आपको पहले से ही thank you बोल देता हूँ इतनी सारी पिल्स देने के लिए, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग सीनियर सिस्टर और सीनियर बाई दोनों को ही आधा महीना लगा था इसको सीखने में और Xuanling Sect तक पहुँचने के लिए तो सफ़र बस कुछ दिनों का है, इतने में थोड़ी ना किंग नैन इतने अच्छे मार्शल आर्ट स्किल्स को सीख पाएगा, क्योंकि वो ये सोचकर हंस रहा था कि किंग नैन को तो पूरा महीना चाहिए होगा। पर वही हमें दूसरी तरफ़ किंग नैन को दिखाया जाता है जो काफ़ी फोकस करके उस मेथड को प्रैक्टिस कर रहा था और ये स्क्रोल उसके चारों तरफ़ घूमने लगती है, जो कि अच्छी खासी एनर्जी रिलीज़ कर रही थी। सीनियर भाई तो ऐसे ही खुश हो रहे थे कि वो जीतने वाले हैं। यही किंग नैन को प्रैक्टिस करता दिखाते हुए ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट एपिसोड सैटरडे को आएगा, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.